श्रीमन नारायण गुरुजी,
जय श्रीमन नारायण।
आपको पाके गुरुजी मैं, मैं बता नहीं सकती कि मुझे क्या मिलता है। मैं आपकी भागवत सुनती हूँ, मुझे कभी भगवान नहीं मिले। मैंने बहुत ढूंढा भगवान को, भगवान की कृपा से गुरुजी मेरे पास सब कुछ है, बच्चे हैं, पति है, घर है, परिवार है। माँ बाप का साथ छूट गया शादी के बाद गुरुजी। अब बच्चों में अपना जीवन समर्पित करना चाहती हूँ गुरुजी, लेकिन मैं अपने बच्चों के लिए कुछ कर नहीं पा रही हूँ गुरुजी।
क्या करना है बच्चों के लिए?
गुरुजी मैं अपने बच्चों को इतना करना चाहती हूँ कि मेरे बच्चे मेरा नाम रोशन करें, आगे चल के पढ़ें।
हाँ तो पढ़ेंगे ना, नहीं पढ़ रहे हैं क्या?
नहीं गुरुजी, मेरे पति को पढ़ाने का शौक नहीं है गुरुजी बिल्कुल भी। मेरा बेटा दस साल का हो गया, एक दिन भी वो स्कूल तक नहीं गया गुरुजी।
क्यों स्कूल नहीं भेजते?
नहीं गुरुजी, मैं जब भी स्कूल भेजने की बात करती हूँ तो मेरे घर में कलह, इतनी बुरी कलह होती है कि गुरुजी मैं अपने अंदर कुड़न पैदा कर रही हूँ, मैं मर मर के जी रही हूँ गुरुजी।
पति कहाँ आपके?
पति गुरुजी मेरे आगरा में है।
तो उनको ले आते, हम समझाते, बच्चे को स्कूल भेज ही नहीं रहे हैं।
नहीं गुरुजी, मैं आपके पास आशा लेके आई हूँ गुरुजी, मुझे लड़ते लड़ते दस साल हो गए।
आप ले आओ अपने पति को, हम समझाएंगे, भाई तो बच्चे के साथ खिलवाड़ हो रहा है।
गुरुजी मैं चाहती हूँ आप अपने गुरुकुल में मेरे बच्चों को एडमिशन दे दीजिए।
तो आपके पहले पति आए, बात तो करें उनसे, वो क्यों नहीं पढ़ाना चाहते? भाई गुरुकुल में भी पढ़ाने के लिए
गुरुजी वो पढ़ाना चाहते हैं लेकिन वो कुछ करना नहीं चाहते, पैसा खर्च होता है गुरुजी, उन वो हमेशा पैसे खर्च करने से घबराते हैं, घर चलाने से, घर
मतलब पैसा खर्च करने के चक्कर में बच्चे को पढ़ा नहीं रहे हैं।
जिम्मेदारियों से घबराते हैं गुरुजी, वो घर की जिम्मेदारियों से कतराते हैं, मुझसे इसीलिए कलह होती है।
अरे तो पढ़ा, वो कुछ काम धाम करते, पैसा कमाते हैं,
करते हैं गुरुजी, लेकिन सब दारूबाजी में सब खत्म कर देते हैं। जितनी भी तनख्वाह मिलती है मैं जैसे तैसे छीन झपट के रोटी ले पाती हूँ उनसे।
ले आना, हम समझाएंगे। कभी ले आना, आज ले आते, आप आए थे तो।
गुरुजी वो नहीं आएंगे, वो मेरी बात तो बिल्कुल नहीं सुनते। अभी मैं उनसे झगड़ा करके आई हूँ गुरुजी आपकी शरण में।
तो फिर आप ही कुछ काम करो अपना, और अपना काम करके बच्चे को पढ़ाओ।
गुरुजी मैं, मेरे पास तीन बेटे हैं, एक छोटा बेटा मेरा तीन ढाई साल का है। मैं बच्चों को लेके गुरुजी क्या कर सकती हूँ,
हम्म।
छोटे छोटे बच्चे हैं मेरे।
सरकारी स्कूल में ही पढ़ा लो ना। सरकारी स्कूल में भी तो इतनी, हम लोग तो खुद सातवीं आठवीं तक सरकारी में पढ़े हम लोग, मैं खुद सरकारी में सातवीं तक पढ़ा हूँ।
तो हिंदी बेसिक तो तैयार हो जाएगी, उसको कुछ तो लिखना पढ़ना आएगा।
सर मेरे बच्चे, मैंने ट्यूशन पढ़ाया है शुरू से, मेरे बच्चे होशियार हैं, वैसे पढ़ने में बहुत आगे हैं। मेरा बड़ा वाला बेटा सब हिंदी वगैरह सब उसको आता है। मैं उसको घर में ही इतना कोऑपरेट करती रहती हूँ, ट्यूशन भी मैंने लगा रखा है।
हाँ, तो अभी सरकारी स्कूल ही पढ़ाओ, पर पढ़ाओ।
गुरुजी मैं चाहती हूँ मेरे बच्चों को आप अपने गुरुकुल में
रख लेंगे, पर अभी कितनी उम्र है बच्चों की?
बच्चों के बड़े वाले बेटा मेरा दसवीं साल में चल रहा है गुरुजी, और छोटा बेटा
तो कौन सी अभी यहाँ पे बच्चों को आठवीं से रखते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चों को भी रखना ठीक नहीं है, घर से बाहर छोटे छोटे बच्चों को नहीं भेजना चाहिए। थोड़ा मैच्योर हो जाए, समझदार हो जाए, अपनी जिम्मेदारी तो वो समझने लग जाएं, तो थोड़ा बड़े हो जाएं बच्चे, फिर बाहर उन्हें भेजना चाहिए। छोटे छोटे बच्चों को बाहर नहीं भेजना चाहिए। छोटे बच्चों को माँ बाप की ज़रूरत पड़ती है, उनके लाड़ प्यार की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए थोड़ा बड़े हो जाएं फिर।
तो गुरु गुरुजी फिर मैं कब तक बच्चों का?
अभी पहले आप उनको पढ़ाओ, कक्षा एक दो चार पाँच तक तो पढ़ाओ पहले।
जी गुरुजी।
हाँ, पढ़ाओ उनको।
राधे राधे गुरुजी।
जी
अ, मैं एक मैया के बारे में कुछ श्लोक सुनाना चाहता हूँ गुरुजी।
सुनाओ।
हर एक कदम पर माँ लग, लगता है डर मुझको, हर एक कदम पर माँ लगता है डर मुझको, हर पल पुकारूँ माँ मैं तुझको। मेरी दुनिया में सारी सिमटी है तुझ में, जिंदगी में तू नहीं तो कुछ भी नहीं मुझ में। रास्ता मिले ना तो पुकारूंगा मैं किसको, हर पल पुकारूं माँ मैं तुझको। ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ।
सुंदर,
राधे राधे गुरुजी।
खुश रहिए।